पैसों का लेन देन करते हैं तो ये खबर आपके लिए बहुत अच्छी है। पहले UPI payment से आप एक लाख रुपए का पेमेंट ही कर सकते थे, उससे ज़्यादा पेमेंट करने की आप लोगों को इजाज़त नहीं थी। लेकिन आरबीआई ने UPI payment को बढ़ा दिया है, यानी यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस को बढ़ा दिया है। आप भी ये जानते हैं कि जब आपको ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करनी है तो यूपीआई वहाँ काम पर ज़रूर आएगा, क्योंकि यूपीआई के बिना आप लोग जो है वो पैसों का लेन देन नहीं कर सकते हैं। लेकिन आरबीआई ने जो है वो UPI payment को एजुकेशन सेक्टर में और साथ ही साथ हेल्थ केयर सेक्टर में जो है उनकी जितनी भी पेमेंट थी, यानी एक लाख, उसे बढ़ाकर पाँच लाख रुपए तक कर दिया गया है। कस्टमर्स के लिए अच्छी खबर है जो यूपीआई का इस्तेमाल करते हैं। आप लोग किसी ना किसी तरीके से दिन में एक बार, दो बार जो है यूपीआई का इस्तेमाल करते ही करते हैं। लेकिन जब आपको कभी हॉस्पिटल में नीड पड़ जाती थी तब आपको ऐसा कहा जाता था कि यूपीआई जो है वो एक लाख रुपए तक की ही इजाजत देता है पेमेंट करने की, उससे ऊपर नहीं देता। जबकि hospitals में जब आप जाते हैं, हेल्थ केयर सेक्टर में आप जाते हैं तो लाखों लाखों का बिल जो है वो बन जाता है। उसी तरह से जब आप एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स में जाते हैं वहां पर भी आपको जो है यूपीआई लिमिट देता था कि आप एक लाख रुपए तक ही ट्रांसफर कर सकते हैं, उससे ऊपर आप नहीं कर सकते हैं। इसलिए आपको बता दें कि आरबीआई ने यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यानी यूपीआई की जो पेमेंट है उसे बढ़ाया है। अब आप लोग यूपीआई से जो पेमेंट है वो एक लाख छोड़ करके आप पांच लाख रुपए तक जो है वो आप कर सकते हैं। यूपीआई कस्टमर्स के लिए बहुत अच्छी खबर है और ये अच्छी खबर इसलिए है क्योंकि आपको काफी ज्यादा प्रॉब्लम्स होती थी, इसलिए आरबीआई ने ये डिसाइड किया कि इनकी पेमेंट को जो है वो बढ़ा दिया जाएगा ताकि लोग जो हैं वो परेशान ना हो। और जहां तक परेशानी हम लोगों की बात बताएं आपको, लोगों का यही कहना था कि अगर यहाँ पर कहा गया है कि आप लोग यूपीआई से पेमेंट करें तो फिर हमारी मनचाही पेमेंट होनी चाहिए, क्योंकि जब हॉस्पिटल में कोई पहुंच जाता था, उसे बिल देना होता था, उसे काफी ज्यादा दिक्कतों का जो है वो सामना करना पड़ता था। तो सेम दिक्कतें जो है वो एजुकेशन सेक्टर में भी आती थी। इसीलिए आपको बता दें कि खुद ये जानकारी किसने दी है, रिजर्व बैंक गवर्नर जो है शशिकांत दास, उन्होंने इस जानकारी को दिया है कि आरबीआई ने यूपीआई से का UPI payment को जो है वो बढ़ा दिया गया है और ये जो दिसंबर में बाय मंथली जो पॉलिसी थी मॉनेटरी की उसे देखकर जो है इसे बढ़ाया गया है। अब अगर आप educational institute में जाते हैं, आप हेल्थ केयर सेक्टर में जाते हैं, तो आप वहां पर जाकर जो है पेमेंट करेंगे। अब आपको एक लाख की पेमेंट नहीं करनी है, क्योंकि जब आप कहीं हॉस्पिटल जाते हैं या आप कहीं भी जाते हैं तब आप किन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, तब आप म्यूचुअल फंड सब्सक्रिप्शन का इस्तेमाल करते हैं, इंश्योरेंस प्रीमियम का इस्तेमाल करते हैं, सब्सक्रिप्शन का इस्तेमाल करते हैं, क्रेडिट कार्ड रीपेमेंट का इस्तेमाल करते हैं। इसलिए जो आरबीआई के गवर्नर है शशिकांत दास, उन्होंने जानकारी दी है कि अब आप एक लाख से ऊपर का ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, अब आपको एक लाख के ट्रांजैक्शन करने की कोई जरूरत नहीं है। उसी तरह से मैं आपको बता दूं कि जो एएफए है यानी एडिशनल फैक्टर ऑफ ऑथेंटिकेशन है, वो जो है पंद्रह हजार रुपए तक की ट्रांजैक्शन देता है और उसे भी जो है अब बढ़ाया जाएगा, पंद्रह हजार से एक लाख रुपया जो है वो कर दिया गया है।
आपको बता दें कि आरबीआई जो है वो कहता है कि वो समय समय पर अपनी पेमेंट्स में जो है वो बदलाव करता है। ये बदलाव जो है कस्टमर्स के लिए है। और अब आपको बता दें कि साल 2024 में कुछ इसी तरह के जो है आरबीआई नए कदम उठाने वाला है। आरबीआई ने इससे पहले भी बहुत से कदम उठाए हैं, लेकिन अब जब आप हॉस्पिटल जाएंगे ना, सबसे ज़्यादा आपको ज़रूरत रहती है हॉस्पिटल में। जब आपके पास वहाँ पर कैश नहीं होता तब आप लोगों को कहा जाता है कि आप यूपीआई में सिर्फ 1 lakh का ही ट्रांसफर कर पाएंगे। तो उन सारे कस्टमर्स के लिए अच्छी खबर है कि आप अच्छे से जो है टेंशन फ्री होकर अपना इलाज करा सकते हैं। जब आप एजुकेशन सेक्टर में जाते हैं तब भी आपकी फीस बहुत ज़्यादा होती है, आपको कहा जाता है कि बाकी हम कैश इन हैंड लेंगे या कैश लेंगे, हमें जो है यूपीआई से पेमेंट नहीं चाहिए। तो आपकी जो लिमिट थी, आरबीआई ने UPI payment की लिमिट को बढ़ाकर 1 lakh से 5 lakh रुपए कर दिया है। ये एजुकेशन सेक्टर और हेल्थ सेक्टर के लिए है, यानी आपकी परेशानी खत्म हुई। अब आप 5 lakh रुपए तक का पेमेंट जो है अपने यूपीआई से कर सकते हैं।